कभी कभी अचानक आंखों के सामने कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जिसे देखकर हम हैरान रह जाते हैं। अब सोचिए आप रास्ते से जा रहे हों, प्यास लगी है, रास्ते में कुआं पड़ा, आपने सोचा कि कुएं से पानी निकालकर अपनी प्यास बुझा ले। कुएं में झाँका तो पानी तो ठीक था, लेकिन वहाँ पर आपको सांपों का ढेर दिखाई दिया। तो सोचिए ज़रा आपकी क्या हालत होगी। ऐसा ही कुछ हुआ मध्य प्रदेश के उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर स्थित छतरपुर ज़िले के हरपालपुर क्षेत्र के भंडार गांव में, जहां पर सड़क के किनारे एक कुएं में अचानक हजारों जहरीले सांपों के दिखने से क्षेत्र में सनसनी सी मची हुई है। कुएं के आसपास के गांव में दहशत का माहौल है और अचानक हजारों सांपों को देखने के लिए ग्रामीणों की वहां पर भीड़ भी इकट्ठा हो गई है। एक तरफ ग्रामीण इसे देखकर दहशत में है तो वहीं दूसरी ओर जो इन बातों को सुन रहे हैं, जिन तक ये खबर जा रही है कि उस जगह पर ऐसा देखा गया, उनमें भी कौतूहल देखा जा रहा है और इसी कौतूहल के चलते दूर दराज से भी लोग इन सांपों का नज़ारा देखने के लिए यहाँ पर पहुँच रहे हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के भंडार गांव के कुएं में हज़ारों की संख्या में सांप एक दूसरे से गुथे हुए नजर आ रहे हैं। सांपों की संख्या इतनी ज़्यादा है कि वो किसी चाउमीन या मैगी की तरह नज़र आ रहे हैं और पानी भरे हुए कुएं में सांप भरे हुए हैं। ग्रामीणों ने सुरक्षा की दृष्टि से कुएं के ऊपर कटीली झाड़ियां डाल दी हैं ताकि सांप कुएं से बाहर निकलकर किसी को नुकसान ना पहुंचा पाए। ग्रामीणों का कहना है कि किसी सांप के अंडों के फूटने के साथ ही ये सारे बाहर आए होंगे। किसी मादा सांप ने अधिक संख्या में अंडे दिए होंगे जिसके टूटने से ये एक साथ नजर आ रहे हैं। इसकी सूचना स्थानीय लोगों ने वन विभाग को भी दी है और वन विभाग की टीम अब इसका क्या निराकरण निकालती है ये देखने लायक होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.